अब बात कोरुना की जो देश के कई राजों में फिर से फैल रहा है लेकिन लोग कितने गंबीर हैं ये बताती तस्वीर विहार के सहरसा से आई है देखिए और आप ऐसी लाप आई कभी मदबर रहे हैं ये तस्वीरे हैं सहरसा सदर अस्पताल की जहां कतार में खड़े ये युवक कोरुना टेस्ट करवाने पहुँचे हैं लेकिन आलम ये है कि इनके चेहरे पर ना तो मास्क है और ना ही सामाजिक दूरी का कोई खयाल एक तरफ ये युवक खोद अपनी जान से खिलवार कर रहे हैं तो अस्पताल प्रशासन पर भी आवेवस्था का आरोप लग रहा है इन दिनों कतिहार में सैनिक भर्ती परीक्षा चल रही है जिसमें शामिल होने के लिए कोविट जाच रुपोर्ट देनी जरूरी है जाच के लिए पहुँचे युवको की शिकायत है कि इतनी भीड के बाबजूद महज एक काउंटर पर ही जाच हो रही है अपनी बारी के इंतजार में युवको को धूप में खड़ा होना पड़ रहा है वही अस्पताल प्रिशासन कोई कदम उठाता नजर नहीं आ रहा है ऐसे में सवाल उठता है कि देश में दुवारा बढ़ रहे कोरोना के बाब जूप इस तरह के लापरवाही की जिम्मेदारी किसकी है प्रतिवी देखी नए तस्वीर भले ही बिहार की हो लेकिन अगर अपने आसपास क्या बाजार भी जाएंगे तो कुछ इस तरह कहीं सूर्तेहाल देखने को मिलता है टराता है एक तरफ देश में वाक्सनेशन की बहुति नेजी पकड़ रही है वहीं दूस्त्री और कोरोना फिर से सर उठा रहा है देश में कोरोना की मामलों का ताजह अपड़ीट दी हमारी एंड रिपोर्ट देखिए भारत में लगातार बढ़ रहे कोरोना के मामले एक बार फिर्चिंता में डाल रही है सितंबर 2020 के बाद कोरोना केस में कमी देखने को मिली थी लिकिन 4 मार्च 2021 को अचानक 17407 केस सामने आए भारत के कई राज्यों में हो रहे कोरोना केस के मामलों में तेजी देखने को मिल रही है जिन में महराश में सबसे ज्यादा 9,855 केसा हैं इसके अलावा केरल में 2,755, पंजाब में 772, करनाटक में 528, तमिलाडु में 489 और गुजरात में 475 नए मामले सामने आए हैं वही दिल्ली में भी गुरुवार को अक्टिव मरीजों के संख्या 100 से ज्यादा हो गई ना पावंदी हो, ना कोई हद हो, हो तो बस खुद बनाई सरहद हो ये मुहम है परतों में छिपे हर सच के तलाश की, सियासत पर रख्थी पहनी नजर और आख की खबरों के दुन्या में एक जिम्मदार आवास की, जुर्म और जुर्म के खिलाफ हर बेबस के लिए इनसाफ की जब कोई हद महीं इनसामियत के लिए जذबात की, जब कोई हद महीं खुश्यों और खाब की तब कोई हद क्यों हो नए नजर ये और बदलाव की तोड के हदों के ताले नए सपनों को पाले बांधे सब को एक धागे आप को रखे आगे ABP News